नोएडा के सेक्टर इकहत्तर अंडरपास को आज नोएडा प्राधिकरण ने आम जनता के लिए खोल दिया है। आप देख सकते हैं कि ये वही अंडरपास है जिसे ढाई सालों में बनाकर तैयार किया गया है। हालांकि कोरोना काल के चलते काम थोड़ा सुस्त हुआ, लेकिन आज दीपावली का तोहफा आम जनता को नोएडा प्राधिकरण ने दिया है, क्योंकि आज से ये अंडरपास शुरू हो गया है। इस अंडरपास के शुरू होने से जो सेक्टर 121, 122, नोएडा एक्सटेंशन और सूरजपुर ग्रेटर नोएडा के लोग थे, उनको काफ़ी ज़्यादा राहत मिलेगी। हमारे साथ जो प्राधिकरण के अधिकारी हैं मुकेश जी, वो भी मौजूद हैं। उन्हीं से जानेंगे कि आखिरकार कितनी लागत से ये अंडरपास तैयार किया गया है और कितने दिनों में ये बनकर तैयार हुआ है और कितने लोगों को इस अंडरपास के शुरू होने से राहत मिलेगी। मुकेश जी, ये बताइए लगभग कितने दिनों में ये बनके तैयार हुआ है?
इसको टोटल टाइम जो है दो साल और नौ महीने का समय लग गया इस प्रोजेक्ट को बनने में। इस बीच कोरोना महामारी की वजह से कई बार कार्य बंद रहा, उसकी वजह से कार्य प्रभावित रहा। ये टोटल उनसठ करोड़ की लागत से बना हुआ है। आज हम इसमें से होशियारपुर की तरफ से इकहत्तर की तरफ जाने वाले ट्रैफिक के लिए दो लेन खोल रहे हैं और दूसरी तरफ से आने के लिए भी दो लेन परसों तक खोल देंगे, जिससे लोगों को आसानी हो जाएगी। बाकी साइड में कुछ थोड़े बहुत काम चल रहे हैं, इसलिए एक एक लेन जो है खोलते हुए उसमें पेंटिंग वगैरह का काम चल रहा है, वो कंप्लीट होते ही जल्दी हम इसमें पूरा ट्रैफिक अलाउ करेंगे।
ये लगभग अगस्त में शुरू होना था, लेकिन काफ़ी लेट हो गया, क्योंकि बताया जा रहा है कि कोरोना महामारी की वजह से काम थोड़ा लेट हुआ है। लेकिन अब आज से आम जनता को ये प्राधिकरण ने दीपावली का तोहफा दिया है, तो कहीं ना कहीं लोग अब राहत की सांस लेंगे, क्योंकि ट्रैफिक को लेकर के काफ़ी ज़्यादा समस्याएं थी नोएडा में।
हाँ, इसमें से करीब आप ये समझिए कि एक लाख ट्रैफिक रोज़ यहाँ से निकलता था, जो अभी तक दूसरे रास्तों से घूम के जा रहा था, वो सारा ट्रैफिक अब यहाँ से निकलते हुए सीधे नोएडा एक्सटेंशन की तरफ जा सकेगा या नोएडा एक्सटेंशन से आने वाला ट्रैफिक सीधे ओखला की तरफ से होते हुए दिल्ली की तरफ जा सकेगा। उससे काफ़ी लोगों को राहत मिलेगी। और दूसरी जगह जो जाम की स्थितियाँ पैदा होती हैं, जैसे हमारे एम पी टू रोड पर, एलिवेटेड रोड पर, उस स्थिति से भी काफ़ी हमको राहत मिलेगी इससे।
मुकेश जी, प्राधिकरण की अगली प्लानिंग है कि इसको रेड लाइट फ्री किया जाए, ताकि जो आम जनता है वो सीधे एक्सटेंशन तक पहुंच सके, कहीं कोई ब्रेक ना हो, कहीं कोई रेड लाइट ना पड़े।
अभी अगर आप देखें तो सिटी सेंटर से स्टार्ट करते हुए नोएडा, ग्रेटर नोएडा में जो हमारा किसान चौक है, वहाँ तक ऑलमोस्ट हमने इसको रेड लाइट फ्री ही कर दिया है। अगर आप इससे परथला यहाँ से निकलेंगे, परथला पे हमारा एक एलिवे फ्लाईओवर का काम चल रहा है, वो भी अगले छः से आठ महीने में कंप्लीट हो जाएगा। उसके कंप्लीट होने के बाद आप सिटी सेंटर से स्टार्ट करते हुए सीधे आ, किसान चौक तक पहुंचेंगे और पूरा रेड लाइट फ्री हो जाएगा। बीच में भी कुछ पॉइंट्स हैं जहाँ पे हम लोग वर्किंग कर रहे हैं और वर्किंग करने के बाद हमारा प्रयास ये है कि इसको महामाया फ्लाईओवर से लेकर सीधे यहाँ तक रेड लाइट फ्री कर दिया जाए।
तो यानी कुल मिला के ये कहा जा सकता है कि आम जनता को बड़ी राहत देने के लिए प्राधिकरण प्रयासरत है और जिस तरीके से अभी प्राधिकरण के अधिकारी ने बताया कि जनता को राहत देने के लिए और भी कई प्लान तैयार किए गए हैं और जल्द ही इसे रेड लाइट फ्री जोन कहा जाएगा। और आप देख सकते हैं कि ये पूरी तरह से बन करके तैयार हो गया है, पेंटिंग का काम चल रहा है, रंग रोगन का काम चल रहा है और ये भी जल्द ही पूर्व पूरा कर लिया जाएगा। अगर हम बात करें तो कुल मिला के तैयारियां जोरों शोरों पर है और आज से आम जनता को ये समर्पित किया जा रहा है। तो यानी कुल मिला के ये कहा जा सकता है कि नोएडा प्राधिकरण ने दीपावली का तोहफा नोएडा वासियों को दिया है और नोएडा वासी भी इस अंडरपास के शुरू होने से काफी राहत महसूस कर रहे हैं। नोएडा से वीडियो जर्नलिस्ट कुलवंत सिंह के साथ बलराम पांडे, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।